तीन ऐसे तरीके जिससे आप बहुत इजीली मनी अर्न कर सकते हैं specially when you are a student. अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं या फिर अगर आप एक स्कूल स्टूडेंट भी हैं तो भी आप इन तरीकों से अर्न कर सकते हैं। बट मैं स्कूल स्टूडेंट्स को ये तरीका रिकमेंड करूंगी नहीं, because अपनी पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। अगर आप कॉलेज स्टूडेंट हैं या कॉलेज पास आउट है तो डेफिनेटली इससे आप अपनी पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हैं। ये तीन तरीके बहुत ईजी हैं और बहुत डुएबल हैं, मतलब अगर आप दिन में एक दो घंटा निकाल रहे हैं तो इनको कर सकते हैं। कौन कौन से हैं वो तीन तरीके, तो बात करते हैं सबसे पहले तरीके की। सी, ये जो मैं तरीके बताने वाली हूँ इसमें से कुछ होने वाले हैं आपके जहाँ पे आप घर पे बैठ करके अपना काम कर सकते हो। दो तरीके ऐसे हैं और एक तरीका ऐसा है जो घर पे भी बैठ कर किया जा सकता है और जो घर से बाहर जाके भी किया जा सकता है। तो पहले तरीके की बात करते हैं, कौन सा तरीका है। सी यार, हम लोग जब जैसे ही हम लोग अपने एजुकेशन से निकलते हैं, एजुकेशन सिस्टम से निकलते हैं, स्कूल से निकलते हैं या फिर कॉलेज में पहुंचते हैं, फिर कॉलेज से निकलते हैं, तो बहुत फ्रेश होती है चीज़ें हमारे माइंड में, जो भी हमें पढ़ाया जाता है। If you start tutoring other students, जो भी आपने पढ़ा है वो सब चीज़ें, तो आप उससे बहुत अच्छा मनी अर्न कर सकते हैं। आप कुछ लोग पढ़ाई में बहुत अच्छे होंगे, कुछ लोग पढ़ाई में बहुत नहीं अच्छे होंगे। जो लोग पढ़ाई में अच्छे हैं वो अच्छी अच्छी क्लासेस को पढ़ा सकते हैं, इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ा सकते हैं। जो पढ़ाई में अच्छे नहीं है वो चाहे तो थर्ड फोर्थ क्लास तक के बच्चों को भी पढ़ा सकते हैं। बट आपको हर कोई बहुत अच्छा अमाउंट पे करेगा। काफ़ी ऐसे रिच पेरेंट्स होते हैं जो आपको होम ट्यूशन, आप अगर उनको घर, उनके बच्चों को घर पे पढ़ाओ तो वो आपको अच्छा खासा अमाउंट पे करने को रेडी होते हैं। मतलब वो अमाउंट ऐसा भी हो सकता है कि आप मंथली दस हज़ार तक भी अर्न कर सकते हो। और इसके साथ साथ अगर आप होम ट्यूशन लेते हो तो भी मतलब अपने घर पे वर्क फ्रॉम होम वाला ट्यूशन लेते हो, ऑनलाइन पढ़ाना चाहते हो, तो उससे भी आप बहुत अच्छा मनी अर्न कर सकते हो, डिपेंडिंग ऑन कि आपकी, आप, आपका नेटवर्क कितना स्ट्रॉन्ग है, आप कितने सारे बच्चों को एक टाइम में पढ़ा रहे हो, तो उससे भी आप दस से पंद्रह हज़ार आराम से अर्न कर पाओगे पर मंथ, अगर आप इन चीज़ों को कंटिन्यू करते हो, थोड़ा इन पे एम्फोसाइज करते हो तो। ना ये एक तरीका हो गया मनी अर्न करने का, that is teaching. आप किसी को पढ़ा करके अर्न कर सकते हो। और ये सिर्फ इतना नहीं है, अगर आप पढ़ाई में अच्छे नहीं हो, कुछ और सिखा दो। आपको गाना आता है, आप किसी को गाना सिखा सकते हो, आप किसी को डांस सिखा सकते हो, आप किसी को पेंटिंग सिखा सकते हो, anything you want. And in fact आजकल के पेरेंट्स बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अवेयर है अपने किड्स को लेकर के, तो अपने छोटे बच्चों को हर एक स्किल सिखाना चाहते हैं, छोटे से छोटा स्किल भी, ठीक है, whether it is social skill और ये डिबेट वाला स्किल और पब्लिक स्पीकिंग स्किल, तो आप कुछ भी बच्चों को सिखा करके मनी अर्न कर सकते हो। एक तरीका हुआ ये। दूसरा तरीका है, वो तरीका ऐसा है कि अब आपने इससे जो कमाया ना, इस तरीके से, अब आप इस तरीके से कमाए हुए पैसे को यूज करके और पैसा कमा सकते हो। यस, इन्वेस्टमेंट करके आप कर सकते हो। मैं इन्वेस्टमेंट की बात करती हूँ। इन्वेस्टमेंट क्या होता है, आपने पैसा कमाया, उसमें से मान लो आपने दस हजार रुपये कमाए। अब दस हजार रुपये में से क्या होता है ना कि हम लोगों की इतनी तो है नहीं कुछ अभी जरूरत है एज अ स्टूडेंट, तो हम लोगों में से मान लो हमने उसमें से हजार दो हजार रुपये हमारे खर्चा हुआ या तीन हजार रुपये भी चलो खर्चा हो गया। अब कुछ कुछ पैसे हमने चलो अपनी माँ पापा को दे दिए, उसके बाद भी दो चार हजार रुपए आपके बच जाएंगे। अब इन दो चार हजार रुपए को आप कर सकते हो इन्वेस्ट म्यूचुअल फंड्स में। म्यूचुअल फंड में जब आप इन्वेस्ट करते हो तो आपको साल का कम से कम दस बारह परसेंट रिटर्न मिल जाता है। दस बारह परसेंट मतलब कि आपका जो पैसा होगा वो तो आपको मिलेगा मिलेगा, उसके साथ साथ दस बारह परसेंट आपको और एक्स्ट्रा मिलेगा, ठीक है। तो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना इसलिए सेफ होता है because stock market में आप पैसा इन्वेस्ट करो, स्टॉक मार्केट ऊपर नीचे सब होता रहता है, वहां पे रिटर्न्स भी उससे ज्यादा होते हैं। मतलब आपको बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट भी रिटर्न मिल जाते हैं स्टॉक मार्केट में।
बट म्यूचुअल फंड में अगर आप एक साल तक रखते हो अपना पैसा तो आपको कम से कम दस से बारह परसेंट तो मिलेगा ही मिलेगा। और अगर किस्मत अच्छी है आपकी तो लोगों को तीस तीस परसेंट भी एक साल में मिल जाता है, जिस साल मार्केट ने अच्छा परफॉर्म किया होता है तो। तो स्टॉक मार्केट में अगर आप अपना मनी इन्वेस्ट करते हो तो बहुत ईजी रहता है। अब आप बोलोगे स्टॉक मार्केट में मनी इन्वेस्ट कैसे करें? सी स्टॉक मार्केट में मनी इन्वेस्ट करने करने के लिए बहुत कुछ बड़ी चीज़ नहीं है और मैं आपको म्यूचुअल फंड रिकमेंड करूँगी। म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए आप कोई भी प्लेटफॉर्म कोई भी स्टॉक मार्केट वाला प्लेटफॉर्म डाउनलोड कर सकते हो whether it is Paytm money Groww Upstox कोई सा भी आप इंस्टॉल कर लो। और वहाँ पर आपको म्यूचुअल फंड्स में कैटेगरी शो हो रही होगी। उस, उन कैटेगरी में काफ़ी सारे ऐसे म्यूचुअल फंड्स हैं जहाँ पर आप वन टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो। वन टाइम इन्वेस्ट मतलब आपके पास अभी, मान लो आपके पास अभी दो तीन हज़ार रुपए है तो आप उसको वन टाइम में इन्वेस्ट कर दो दो तीन हज़ार रुपए इन्वेस्ट कर दो। आपके पास जब पैसा आएगा आप फिर दोबारा इन्वेस्ट कर देना उसी फंड में या किसी और फंड में। ठीक है, अगर आप लोगों को नहीं पता म्यूचुअल फंड के बारे में ज़्यादा कुछ तो थोड़ा रिसर्च करिए और अगर चाहते हो कि मैं ही आपको म्यूचुअल फंड के बारे में बताऊँ तो मुझे कमेंट करो, मैं म्यूचुअल फंड क्या होता है, कैसे वर्क करता है, इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो लेकर के आऊँगी because it is a very nice concept और अभी आप किसी भी उम्र के हो, इस वीडियो को देख रहे हो आप जब पचास साठ साल के हो गए ना, आप तब तक इन म्यूचुअल फंड में और स्टॉक मार्केट में आप अपना मनी इन्वेस्ट कर रहे हो because it is that thing कि उससे आप एस्केप नहीं कर सकते हो। सब लोग करते ही हैं उसमें इन्वेस्ट ठीक है? एफ डी भी एक चीज़ होती है बट एफ डी में हमें रिटर्न्स अच्छे नहीं मिलते मतलब बैंक में पड़े हुए पैसे को अगर आप एफ डी करा लेते हो तो आपको थोड़ा रिटर्न मिल जाता है उसका बट इतना नहीं होता मतलब बैंक आपका पैसा लेकर के उसको स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करके उससे कमा रही है, वो वही बात हो जाती है। ठीक है तो आप इस तरीके से अर्न कर सकते हो, इस तरीके से आपकी एक एक्स्ट्रा इनकम बनती रहेगी, है ना passive income and Warren Buffett बहुत ज़्यादा अच्छा स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते थे तो इन्होंने अपना जितना भी कमाया था, इन्होंने काफ़ी इन्वेस्टमेंट्स करी थी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट इन्होंने करी थी। तो अगर आप इनके बारे में भी जानेंगे तो आपको पता लगेगा कि why investment is so important these days now third तरीका क्या हो गया मनी अर्न करने का? सी ये लॉन्ग टर्म मनी है, जो थर्ड थर्ड मैं तरीका बता रही हूँ। आपका कोई भी सॉफ्ट स्किल है, उसको यूज़ करो। आप कंटेंट क्रिएशन में आना चाहते हो एडिटिंग अच्छी आती है, बोल अच्छा सकते हो, या फिर लिख अच्छा सकते हो तो कंटेंट क्रिएशन में आओ, इस फ़ील्ड को एक्सप्लोर करो, यहाँ से अर्न कर सकते हो। और यहाँ पर या, या फिर आप कोई भी ऐसे ऐसा ऐसी चीज़ जिस जिसको आप दिल से करना चाहते हो जो कोई जॉब ना हो अगर आप ऐसा कुछ अपना बिज़नेस वगैरह स्टार्ट करना चाहते हो उससे अर्न करना चाहते हो तो आज के टाइम पे content creation is the easiest business जहाँ पे आप ज़ीरो कॉस्ट पे उसको स्टार्ट कर सकते हो। बाकी बिज़नेस में आपकी कॉस्ट लगती है। But content creation is something जो उसको आप ज़ीरो कॉस्ट से स्टार्ट करते हो अगर आप अच्छे से काम करते हो अच्छे से चल जाते हो यहाँ पे तो आप मनी अर्न करते हो। आपको यूएस डॉलर्स में पे किया जाता है, आपको यूट्यूब से पेमेंट आती है, आपका बैंक अकाउंट में पेमेंट आती है और सब चीज़ें बहुत स्मूथ होती है। ठीक है तो यूट्यूब पे आप वर्क करना चाहते हो, आप Instagram पे वर्क करना चाहते हो, आप कंटेंट क्रिएट करो, आप चेक करो कि यार आप कैसे कैसे अपनी ऑडियंस तक पहुँच सकते हो और कैसे आप ब्रांड्स तक पहुँच सकते हो। एक काम, पहला काम है ऑडियंस तक पहुँचना। आपका कंटेंट जो आप बना रहे हो वो ऑडियंस तक पहुँचे, ऑडियंस उसको पसंद करे। फिर आप किसी भी फ़ील्ड में बनाओ, एजुकेशन में, एंटरटेनमेंट में, फ़ैशन में, ब्यूटी में, किसी में भी।
या फिर अब अब इस स्टेप के बाद जब आपका ऑडियंस तक कंटेंट पहुँच रहा है, तब आपका दूसरा आता है कि आपकी ब्रांड, जो ब्रांड आपको पे करेंगी पैसा, आप उनका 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 चीज़ें प्रमोट करने के लिए उन तक पहुँचे, ठीक है। तो उनको तक पहुँच पहुँचने के लिए यू मेक श्योर कि आप इनके साथ बार्टर कोलैबोरेशन कर रहे हो। बार्टर कोलैबोरेशन मीन्स होता है कि they will not pay you, they will give you your product to review. आप उसकी वीडियोस अपने चैनल पे डालो, ये सब चीज़ें। तो ये सब चीज़ें आप साइड बाय साइड कर सकते हो अपनी एजुकेशन के साथ। If you're college student you can share your college life और योर स्कूल लाइफ की what you do in a day, what you eat, what kind of lectures you take, ये सब चीज़ें करके आप अर्न कर सकते हो। सी विद इवॉल्विंग वर्ल्ड नए करियर अपॉर्चुनिटीज आ रहे हैं सामने और भी आएँगे, तो आपको समय के साथ अपने आप को थोड़ा थोड़ा इंप्रूव करना पड़ेगा। और मैं कभी नहीं बोलती हूँ कि आप ये सारी चीज़ें ही कंटिन्यू करो और अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़ दो, बिल्कुल भी नहीं। आप इन सब चीज़ों को साइड बाय साइड करो, पढ़ाई लिखाई मेन स्ट्रीम में करते रहो, साइड इनकम ये सब मिलती रहेगी तो आपका मन भी खुश रहेगा कि हाँ आप अपने लिए कुछ कर रहे हो और आपको पैसा भी आता रहेगा, ठीक है। तो these are the three ways जिससे आप मनी अर्न कर सकते हो। सम अप करने के लिए मैं बताती हूँ, सबसे पहले मैंने बात करी थी ऑनलाइन टीचिंग की और ऑफलाइन टीचिंग की, जहां पर आप बच्चों को पढ़ा करके अर्न कर सकते हो। सेकंड नंबर पे मैंने बात करी थी कि आप कैसे अपना मनी इन्वेस्ट करके अर्न कर सकते हो इन म्यूचुअल फंड्स। थर्ड मैंने बात करी है आपसे कंटेंट क्रिएशन में एंटर करके आप कैसे मनी अर्न कर सकते हो, और तीनों तरीके बहुत अच्छे हैं मनी अर्न करने के लिए फॉर अ स्टूडेंट। तो आप इनमें से कौन सा तरीका पिक करने वाले हो, do let me know in the comments, and कोई क्वेरी और डाउट हो तो वो भी आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हो। सो, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। Good bye.